पूर्व वॉलीबॉल राष्ट्रीय खिलाड़ी इच्छाराम सिंह की स्मृति में उनके सबसे छोटे पुत्र भाजपा नेता व अंबेडकरनगर अयोध्या परिक्षेत्र से पूर्व विधानपरिषद सदस्य मनोज कुमार सिंह गुड्डू द्वारा जिले के शाहगंज डोभियारा क्षेत्र स्थित इच्छाराम सिंह महाविद्यालय में आगामी 20 नवंबर को विराट दंगल का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें देश के कोने-कोने से नामी गिरामी पहलवानों की मौजूदगी सुनिश्चित कराए जाने की बात कार्यक्रम आयोजक मनोज कुमार सिंह गुड्डू द्वारा बताई गई। मनोज कुमार सिंह गुड्डू ने बताया, उनके पिता इच्छाराम सिंह सरकारी पद पर बने रहते हुए भी जिस प्रकार खेल के प्रति संपूर्ण जीवन समर्पित कर युवा के उद्देश्य को नई दिशा देने का कार्य करते थे, वो किसी से छिपा नहीं। उन्होंने बताया, इच्छाराम सिंह शुरुआती दौर में जब एएमसी में कार्यरत थे, उस दौरान 9 वर्षों तक एएमसी सर्विसेज टीम को स्वर्ण पदक मिला। उसके बाद उनके द्वारा मोहन मिकिंस ज्वाइन किया गया तो मोहन मिकिंस की यूपी टीम को स्वर्ण पदक मिलना शुरू हुआ। डीएलडब्ल्यू रेलवे ज्वाइन किया तो डीएलडब्ल्यू को स्वर्ण पदक मिलना शुरू हुआ। उन्होंने बताया कि वॉलीबॉल के खिलाड़ी रहे, लेकिन खेलों के प्रति भी उनका सम्मान, खिलाड़ियों के प्रति स्नेह बरकरार रहा। उन्होंने बताया, कोरोना काल में 8 मई 2021 में उनकी असामयिक मृत्यु से खेल भावना को नुकसान तो जरूर हुआ, उसकी क्षतिपूर्ति करने के उद्देश्य से उन्हीं की स्मृति में विराट दंगल का आयोजन इस वर्ष से शुरू कराकर प्रतिवर्ष किया जाता रहेगा, जिससे क्षेत्र व जिले के खिलाड़ियों में पिता के कार्यों से प्रेरणा के माध्यम से उनका उत्साहवर्धन बना रहे।
इस वक्त मौजूद हैं अयोध्या और अंबेडकरनगर परिक्षेत्र से पूर्व विधानपरिषद सदस्य मनोज कुमार सिंह गुड्डू के साथ। और संबंध में जिस संबंध में बात करनी है, मनोज कुमार सिंह गुड्डू चार भाइयों में सबसे छोटे पुत्र हैं स्वर्गीय इच्छाराम सिंह जी के, जिनका देहांत 8 मई 2021 को हुआ। तमाम खेल प्रेमियों के वो हृदय में बसते थे। खेल का महत्व उनके जीवन में सर्वोच्च रूप से हावी रहा। जहां पर वो सरकारी नौकरी में रहते हुए एएमसी सर्विसेज की तरफ से जब खेल रहे थे तो कई बार उनको नेशनल में गोल्ड उनके प्रयासों से टीम को मिला। उसके बाद मोहन मैकिन्स में आने के बाद यूपी की टीम को भी गोल्ड मेडल प्रदत्त कराने में उनकी कार्य भूमिका सहायक सिद्ध हुई। और लास्ट में डीएलडब्ल्यू में ज्वाइन करने के बाद उन्होंने डीएलडब्ल्यू की तरफ से जब खेलना शुरू किया रेलवे में, तब रेलवे की टीम से को भी उन्होंने गोल्ड दिलाने में मदद की। फिलहाल अस्सी, लगभग अस्सी साल की उम्र में उनके द्वारा व्यायाम के प्रति जो रुचि देखने को मिली, स्टेडियम में वो जाते थे, स्विमिंग करने के शौकीन थे और कई महत्वपूर्ण खेलों में उनकी भूमिका महत्वपूर्ण रूप से सर्व समाज में देखने को मिला करती थी। उन्हीं की स्मृति में उनके चौथे नंबर के पुत्र पूर्व विधान परिषद सदस्य मनोज कुमार सिंह गुड्डू, जो कि वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी के नेता भी हैं और राजनाथ सिंह जी के प्रयासों से उनको भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए लगभग दो वर्ष हुआ, चार वर्ष हो चुका है। और इस तरह से वो भारतीय जनता पार्टी की राजनीति के साथ साथ जहाँ पर परिवार में अपने पिता की भावना के मद्देनज़र उनकी स्मृति में अपने महाविद्यालय में आगामी 20 नवंबर को एक विराट दंगल का आयोजन कर रहे हैं। आइए हम जानते हैं उसके संपर्क संबंध में इनका क्या कहना है। भाई मनोज कुमार सिंह गुड्डू जी।
जी सबको नमस्कार। देखिए आपको जैसा मालूम है पाटेश्वरी जी कि बाबूजी बहुत बड़े खिलाड़ी रहे और उनका खेल के प्रति बहुत ही महती समर्पण रहा। या तो ये कह लिया जाए कि हम लोगों के लालन पालन में भी उस खेल का बहुत बड़ा योगदान रहा, क्योंकि उनको स्पोर्ट्स कोटे के माध्यम से ही नौकरी मिली और वो अधिकारी के रूप में रेलवेज में गए। ये आपने सही कहा कि जब तक वो आर्मी में रहे तब तक सर्विसेज गोल्ड पाई और सर्विसेज छोड़ने के बाद जब वो रेलवेज में आए तो इंडियन रेलवेज में वॉलीबॉल नेशनल में गोल्ड ली और ये सौभाग्य रहा कि जिन जिन टीमों में वो रहे वो नेशनल में गोल्ड लेती रही। और पूरे जीवन उन्होंने आत्मसात किया कि चाहे कुछ भी हो जाए, जीवन में मनुष्य को एक्सरसाइज नहीं छोड़नी चाहिए और वो हमेशा से एक्सरसाइज के और सेहत के प्रति सचेत थे। ये तो दुर्भाग्य था, पूरे विश्व में एक ऐसी पेंडेमिक आई जिसके, जिसमें उनका, उन्हें शरीर छोड़नी पड़ी और उन्हीं के स्मृति में ये, और चूँकि वो वॉलीबॉल के खिलाड़ी थे खुद, तो टेक्निक टैक्टिस वॉलीबॉल की सारी वो करते थे प्रैक्टिस, लेकिन जो स्ट्रेंथ के लिए वो हमेशा पहलवानों के साथ मेहनत, उतनी ही मेहनत किया करते थे जितना एक पहलवान अंतर्राष्ट्रीय स्तर के पहलवान जो है मेहनत करते हैं। तो मुझे ये लगा कि बाबूजी के ही नाम से जो विद्यालय मेरे द्वारा खोला गया, उसी में बाबू इच्छाराम सिंह महाविद्यालय, इच्छाराम सिंह महाविद्यालय उन्हीं के नाम पे मैंने खोला और उसी में इन्हीं के स्मृति से मैं मैं ये चाहा कि अब पहला ये कराए और ये टेस्ट के रूप में है एक दिवसीय।
क्या नाम क्या नाम है विद्यालय का?
और चूँकि उनकी शुरू से ये रही मान्यता की ग्रास रूट, चूँकि वो भी बहुत सूर देहात से निकले थे और देहात से निकलने के बाद उन्होंने इतनी अच्छी मेहनत करने के बाद और सारी चीज़ें हासिल की, खेल से ही हासिल की।
और ये दंगल में किस किस ज़िले से या प्रदेश के किन किन ज़िलों से लोगों का आगमन हो रहा है, पहलवानों का आगमन हो रहा है?
आप तो प्रेस और पत्रकार बंधु आप सब लोग रहेंगे ही, आप देखेंगे कि जनपद में इस तरीके का ये पहला दंगल होगा जहाँ पे लोग दंगल के नाम पे नौटंकी कराते हैं, नूरा कुश्ती कराते हैं, ये सब नहीं होगा। वो बिल्कुल जितनी भी कुश्तियां होंगी सब कांटे की होगी और एक एक कुश्ती पे मैं बता रहा हूँ, चूंकि मैं उस तरीके की दंगल देखा हूँ, योगेश्वर दत्त से लेके बजरंग पूनिया तक, ये लोग मेरे जूनियर और मेरे दोस्त रहे हैं, तो जो कांटे की कुश्ती में जनता को मजा आएगा ना, वो आप देखेंगे कि हिल मतलब एक एक मिनट एक एक सेकंड लगेगा कि अरे ये पटका गया या ये पटका गया, पूरी ताकत इतनी जो पहलवानों की एकांत की मेहनत होती है वो सब वहाँ पे आपको देखने को मिलेगी।
लगभग कितने पहलवानों के एकत्रित होने के, इकट्ठे होने की आशा है आपको?
मैं तो संख्या एग्जैक्ट नहीं बता सकता, लेकिन जितने भी पहलवान आएंगे ये मुझे उम्मीद है कि मैं उतने लोगों का तो नहीं करा पाऊंगा, क्योंकि एक दिवसीय है। इससे मेरे को, मैंने अगर एक दिवसीय ना फाना होता, पहले दो या तीन दिवसीय फाना होता तो जाके इन लोगों सारे लोगों की कुश्तियां हो पाती। अब की मैं चौदह जनवरी के बाद जो द्वितीय इच्छाराम सिंह मेमोरियल कुश्ती प्रतियोगिता होगी उसको मैं दो या तीन दिवसीय रखूंगा, जिसमें मैं प्रयास करूंगा कि न सिर्फ राष्ट्रीय स्तर के बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर के भी पहलवान आए। उसमें लगभग सौ से सवा सौ जोड़ तक कुश्तियां देखने को मिलेंगी और वो देखेंगे कि एक गांव के उसमें जो है पूरा एकदम खेल मेला टाइप का लगा हुआ दिखाई देगा। और इससे मेरी सिर्फ एक महत्वाकांक्षा है और किसी प्रकार की ना कोई राजनीतिक ना कोई अदर इसको लोगों लोग ना समझें, भारी से भारी संख्या में आएं और देखें और उसको देखने के वहां पे गांव के अगर दस बच्चे भी वहां से पहलवान निकलते हैं तो ईश्वर से ये मेरे लिए बहुत मेरे पिता की और मेरी इसमें वो पूर्ति होगी, मनोकामना पूर्ण होगी।
धन्यवाद मनोज जी। हम मौजूद थे पूर्व विधान परिषद सदस्य अयोध्या और अंबेडकरनगर परिक्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के नेता भाई मनोज कुमार सिंह गुड्डू के साथ, और हम इनके कार्यों की सराहना करते हैं, आपको भी करनी चाहिए, क्योंकि ये सामाजिक परंपरा और परिवार की परंपरा को, पिता की परंपरा को निभाने का जो बीड़ा इन्होंने उठाया है, इनके द्वारा बताया गया कि इस वर्ष से उनकी अपने पिता स्वर्गीय इच्छाराम सिंह जी की स्मृति में जो विराट दंगल का आयोजन किया जा रहा है, ये अनवरत लगातार हर वर्ष चलता रहेगा। अयोध्या से Dainik Bhaskar से पाटेश्वरी सिंह।